ए, एक दो तीन चार। है एक दो तीन चार। क्या हल्का क्या होता भार, ऊपर नीचे दूर पास, जमा घटा गुणा और भाग।
अरे ठहरो, जरा समझ तो लें।
C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा चार की गणित की पाठ्यपुस्तक के एक पाठ पर आधारित कार्यक्रम, हाथी का वज़न।
नमस्ते दोस्तों।
नमस्ते दीदी।
सबको मेरी भी नमस्ते।
नमस्ते भैया।
अनंत आ, मैं सोच रही हूँ क्यों ना आज हम इन बच्चों से पहले एक पहेली पूछें?
हाँ? हाँ आकृति ये अच्छा रहेगा। अ, तो बच्चों तुम लोग तैयार हो?
बिल्कुल तैयार है। तो भाई बताओ कौन सी चीज़ ज़्यादा भारी है? एक किलोग्राम रुई या फिर एक किलोग्राम लोहा?
लोहा लोहा।
हम्म?
बताओ।
बताओ अनंत भाई बताओ।
अरे भाई अरे भाई सीधी सी बात है। एक किलोग्राम रुई और एक किलोग्राम लोहा दोनों का वज़न बराबर है है ना?
हम्म?
तो दोनों ही बराबर हैं।
तो सुनो बच्चों पता है एक बार पिंकू रोते रोते मास्टर जी के पास गया और बोला
मास्टर जी मुन्नी ने मुझे एक किलोग्राम का तरबूज मार दिया। ये सुनकर मुन्नी बोली
मास्टर जी पहले इसने मुझे एक किलोग्राम का तकिया मारा था। आ, आ, आप ही ने तो कहा था कि दोनों का वज़न बराबर है इसलिए मैंने एक किलोग्राम तकिए के बदले एक किलोग्राम का तरबूज दे मारा।
अच्छा बच्चों ये बताओ ऐसा क्यों हुआ कि मुन्नी को तो एक किलोग्राम के तकिए से चोट नहीं लगी हुँ? जबकि वो बड़ा था और इसके दूसरी तरफ़ पिंकू को एक किलोग्राम के तरबूज से चोट लग गई जबकि वो आकार में तकिए से छोटा था।
हम्म।
बताओ ऐसा क्यों हुआ?
क्योंकि तरबूज सख्त था।
और तकिया मुलायम था। और और वो बड़ा भी तो था।
वाह वाह।
भाई बजाओ ताली इसी बात पर। सब बच्चे बजाओ बजाओ ताली।
हाँ।
शाबाश। तरबूज जो था ना वो छोटी जगह में एक किलोग्राम था। यानी वो आकार में छोटा था और वज़न में एक किलोग्राम था और सख्त भी था हुँ?
हम्म।
जबकि तकिया जो था वो भी एक किलोग्राम का था।
लेकिन वो बड़ा था और साथ ही मुलायम भी था। इसी वजह से मुन्नी को चोट नहीं लगी थी।
पता है मैं भी घर में भैया के साथ तकिया मार खेलती हूँ।
अच्छा अर्शी, फिर तो बहुत मज़ा आता होगा ना?
हाँ जी दीदी।
<laughs>
आप हमें कहानी नहीं सुनाएँगे?
अरे अरे अनुज, ऐसा कैसे हो सकता है?
हाँ तो बच्चों, तैयार हो ना कहानी सुनने के लिए?
हाँ हाँ जी बिल्कुल सुनेंगे।
तो भाई सबसे पहले इसी बात पर बजाओ जोरदार ताली।
बिल्कुल।
हाँ तो अब सुनो। एक था राजा। एक दिन राजा के पेट में भयंकर दर्द हो गया और राजा रोने लगा।
ओ। हम्म।
हाय, अब ये दर्द और सहा नहीं जाता। आ,
महल का कोई भी हकीम, वैद उसका दर्द नहीं ठीक कर सका।
अच्छा।
हाँ, और पता है फिर राजा क्या बोला?
जो कोई मेरे पेट का दर्द दूर करेगा उसे इनाम में हाथी के वज़न के बराबर सोना दिया जाएगा। आ।
इतना सारा सोना।
हाँ, और इनाम की बात सुनकर देश भर के बड़े-बड़े डॉक्टर वहाँ जमा हो गए, पर उनमें से कोई भी राजा का इलाज नहीं कर पाया।
क्या राजा को पेट में बहुत दर्द हो रहा था?
हाँ।
लेकिन बच्चों तभी वहाँ पर अचानक डॉक्टर वैदिका आई।
कौन आई?
डॉक्टर वैदिका।
हाँ उन्होंने बस एक दवाई दी और राजा के पेट का दर्द बिल्कुल गायब छूमंतर।
हाँ। हम्म।
हाँ तब डॉक्टर वैदिका बोली
अ, अ, तो क्या अ, अब मुझे मेरा इनाम मिलेगा?
सोना।
ढेर सारा सोना।
हम्म।
हाँ <laughs> बच्चों राजा जो था वो बहुत लालची था। हाँ राजा उसको इनाम नहीं देना चाहता था।
हम्म।
तो फिर उसने क्या किया? एक चाल चली।
क्या चाल चली?
हाँ।
हाँ राजा ने क्या किया?
वो डॉक्टर वैदिका से बोला मेरे पास लोहे के बाट तो हैं पर इतना बड़ा तराजू नहीं है कि हाथी को तोल सकूँ। तुम पहले एक हाथी का वज़न करवाओ फिर मैं तुम्हें उसके बराबर सोना दे दूँगा।
राजा बहुत बुरा था।
वो चीटिंग कर रहा था। वो लालची था।
हाँ, राजा था बड़ा लालची। अ, वैसे बच्चों, तुमने लोहे के बाट देखे हैं जिनकी मदद से हम वज़न तोलते हैं? बताओ।
हाँ मैंने सब्ज़ी वाले के पास देखे हैं।
हाँ मैंने भी देखे हैं।
तुमने भी देखे हैं बच्चों?
हाँ मैंने भी देखे।
मैंने भी देखे हैं।
बहुत बढ़िया।
<laughs> शाबाश। उन पर लिखा रहता है ना कोई पचास ग्राम का है सौ ग्राम का है दो सौ ग्राम पाँच सौ ग्राम फिर एक किलो दो किलो पाँच किलो दस किलो पचास किलो सौ किलो पाँच सौ किलो है। <laughs> तो भाई बड़े से बड़े और छोटे से छोटे बाट होते हैं यानी कि बड़े सामान को तोलने के लिए बड़े बाट और छोटे सामान को तोलने के लिए छोटे बाट। हाँ तो बच्चों जब डॉक्टर वैदिका को यह पता चला कि उसे इनाम नहीं मिलेगा तो वो बहुत उदास हो गई।
हम्म।
और उदास उदास वो अपने घर पहुँची। वहाँ पर उसकी एक बेटी थी, बिल्कुल तुम्हारे जैसी। <laughs> उसका नाम था मन्नू। बहुत होशियार थी वो। तो डॉक्टर वैदिका ने अपनी बेटी से कहा,
मैं मैं क्या करूँ? मैं मैं एक हाथी का वज़न कैसे करवा सकती हूँ? मैं इतनी बड़ी तराजू कहाँ से लाऊं?
और तब उसकी बेटी बोली,
माँ, तुम चिंता मत करो, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। मुझे ना एक तरीका सूझा है।
क्या?
हम्म, तुम राजा से कहो कि वो एक हाथी और एक बड़ी सी नाव का इंतज़ाम करे।
हाथी? नाव?
हाँ।
उसका क्या काम है?
सुनो तो आगे।
बच्चों, अगले ही दिन पता क्या हुआ? अगले ही दिन डॉक्टर वैदिका ने राजा को नदी के किनारे बुलाया। राजा अपने मंत्रियों के साथ एक हाथी और एक बड़ी सी नाव के साथ वहाँ पहुँच गया।
राजा मन ही मन कुछ सोच रहा था। क्या सोच रहा था?
हम्म, लगता है डॉक्टर वैदिका और उसकी बेटी में बुद्धि नहीं है। भला हाथी का वज़न नाव से कैसे तोलेगी है?
लेकिन बच्चों, डॉक्टर वैदिका की बेटी थी बहुत होशियार। उसने नदी में नाव खड़ी करवा दी।
और फिर बच्चों जानते क्या हुआ?
क्या हुआ? क्या हुआ?
और उसे रस्सी से बाँध दिया।
अरे वाह अनुज, अनंत, आगे की कहानी अनुज ने ही बता दी।
हाँ। हाँ <laughs> मैंने कहा था ना बच्चे बड़े होशियार हैं, हैं? तो बच्चों इसी बात पर बजाओ ताली।
ये
हाँ बच्चों तो राजा ने नाव को बंधवा दिया जिससे नाव नदी में एक ही जगह पर रहे।
और फिर डॉक्टर वैदिका की बेटी नदी में आई।
वो तैर भी सकती थी।
हाँ, तैर सकती थी और तैरते हुए नाव के पास आई। उसने नाव पर लगाया एक निशान, ये देखने के लिए कि नाव नदी में कितनी डूबी हुई है।
उसने वहाँ पर पक्का रंग लगा दिया।
<laughs> बिल्कुल सही कहा तुमने अर्शी। उसने वहाँ पर बिल्कुल पक्का रंग लगा दिया जिससे रंग किसी भी तरह मिट ना जाए यानी वो पानी में कहीं घुल ना जाए।
उसने लाल रंग लगाया था।
<laughs> बिल्कुल सही अनुज उसने वहाँ पर लाल रंग ही लगाया था जहाँ तक नाव नदी में डूबी हुई थी। फिर मन्नू ने राजा से कहा
अब इस हाथी को नाव पर चढ़ाओ।
हाँ और राजा के लोगों ने हाथी को नाव पर चढ़ा दिया।
हम्म।
अरे हाथ लगा भाई।
और फिर क्या था? जो नाव थी नदी में और भी ज़्यादा डूब गई। डॉक्टर वैदिका की बेटी ने अब उस जगह पर भी निशान लगा दिया।
लाल रंग का निशान।
हाँ अनुज, लाल रंग का निशान। और राजा से बोली, अब हाथी को हटा लो।
तो राजा के लोगों ने हाथी को हटा लिया।
हटा लो भी हटा लो।
अरे हटा रे भाई हटा। आराम से भाई। हाँ।
राजा के पास तोलने वाले बाट थे, जिन पर क्या लिखा रहता है? एक किलोग्राम, दो किलोग्राम, सौ किलोग्राम, है ना?
पाँच सौ किलोग्राम और भी ज़्यादा है।
आ
हज़ार किलोग्राम।
हाँ। अच्छा बच्चों ये बताओ कि उसके बाद क्या हुआ होगा?
हम्म उन बाट का क्या किया होगा?
हाँ?
बेटी ने नाव में बाट रखवा दिए।
अरे वाह शाबाश शाबाश।
अरे वाह, शाबाश!
बजाओ ताली इसी बात पर। बेटी तब तक बाट रखवाती गई रखवाती गई जब तक कि नाव फिर से वहाँ तक ना डूब जाए जहाँ तक ऊपर वाला निशान लगा था यानी वो लाल रंग का निशान जो हाथी के नाव पर चढ़ने पर लगाया गया था हुँ?
हम्म।
और जब नाव वहाँ तक डूब गई तो बेटी ने राजा से कहा
हम्म अब आपको पता चला कि हाथी कितना भारी था हम्म?
राजा ने उतना सोना दे दिया।
हाँ बिल्कुल दे दिया हर्षिता। अब भला राजा क्या कर सकता था हुँ? उसे डॉक्टर वैदिका को सोना देना ही पड़ा। मगर ये बताओ बच्चों राजा को कितना सोना देना पड़ा होगा? अरे उतना ही जितना हाथी का वज़न था। शाबाश। अब ये बताओ कि आपको कहानी कैसी लगी?
हम्म।
बहुत अच्छी।
मज़ा आया कि नहीं?
बहुत मज़ा आया।
कितना मज़ा आया?
इतना।
हाथी जितना है?
तो आनंद क्यों ना अब इस मज़ेदार कहानी के साथ साथ हम बच्चों से आज का सवाल भी पूछ लें हाँ?
हाँ हाँ क्यों नहीं? भाई हमारे बच्चे बहुत होशियार हैं क्योंकि वो हर सवाल का जवाब यूँ मिनटों में दे देते हैं।
हम्म। हम्म तो बच्चों सवाल ये है एक लड़की थी अनामिका उसके पास भार मापने वाली मशीन थी छोटी सी।
अरे भाई वही मशीन जिस पर हम खड़े होकर अपना भार मापते हैं ना।
मैंने डॉक्टर के पास देखी है।
मैंने सिनेमा हॉल के पास देखी है।
मैं जब गाँव जा रहा था तो मैंने रेलवे स्टेशन के पास देखी थी।
हाँ हाँ वैसे ही मशीन थी हमारी अनामिका के पास।
वाह! उसके पास एक कुर्सी भी थी जिसे वो यहाँ वहाँ उठाकर कहीं भी रख सकती थी और उस पर बैठ जाती थी बड़े मज़े के साथ।
और पता है अनामिका उस कुर्सी का वज़न तोलना चाहती थी।
मशीन इतनी छोटी थी कि उस पर कुर्सी नहीं रखी जा सकती थी। तो बताओ कि वो उस कुर्सी को उस छोटी सी मशीन से कैसे तोलेगी? पर हाँ मदद के लिए मैं तुम्हें इतना ज़रूर बताऊँगा कि अनामिका उस कुर्सी को उठा तो सकती थी।
भाई बताओ बच्चों कैसे तोलेगी? हाँ हमारी अनामिका।
हाँ? सोचो और तब तक के लिए बजाओ ताली।
बजाओ ताली। अब हम चलते हैं।
बाय बाय नमस्ते।
बाय बच्चों बाय।
नमस्ते।
हाथी का वज़न, अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कलाकार प्रवीण शर्मा, श्वेता और बच्चे, ध्वनियांकन बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल, आलेख, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.